Hello everyone, welcome back to mathon. RRC group D previous year का क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। Time and Work का क्वेश्चन है ये, इसका पहले तीन क्लासेस हो चुका है, जाओ जाके चेक करो। और यहाँ से हम लोग थोड़ा सा समझेंगे किस तरीके से हम लोग क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। लेकिन इसके पहले हम थोड़ा सा बता देते हैं, ये Telegram channel का लिंक है, जाओ जाके ज्वाइन कर लो। और यहाँ पे सारे पीडीएफ मिल जाएगा, कुछ भी मिल जाएगा। ये जब time and work का पूरा क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, सारे के सारे पीडीएफ वहाँ पे अपलोड हो जाएगा, एक साथ अपलोड होगा, थोड़ा सा थोड़ा करके नहीं, एक साथ अपलोड हो जाएगा, ठीक है, ताकि उसके, उसके बाद आपको रिवीजन करने में आसानी आ जाए, ठीक है। यहाँ तक सही है। अच्छा चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है। पहला वाला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ये आपका होमवर्क दिया हुआ था, आपसे नहीं बन पाया। अच्छा ठीक है, थोड़ा सा सिखा देते हैं आपको। नहीं बन पा रहा मतलब आपका प्रिपरेशन ख़राब है। क्यों ख़राब है? क्योंकि ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, थोड़ा सा आसान होता है पुराना क्वेश्चन। देखो ये RRC Delhi Group D 2014 का क्वेश्चन है। A can lay railway track between two given stations 16 days in 16 days, 16 दिन में बी करता है सेम काम को 12 दिन में। With the help of C they did the job in 4 days only, then C alone can do the job. Sir A करता है 16 दिन में, बी करता है 12 दिन में, ए बी सी तीनों में मिलके 4 दिन में काम खत्म कर लेते हैं। तो टोटल कितना काम हुआ सर? आ, 16 से 16 दूना 32 नहीं हो रहा है, सर 16 चौके 64 कर सकते हैं। हाँ सर, 12 से कटेगा सर, 6 दूना 12 नहीं हो रहा सर, 4 3 12, 16 तिया 48 कर लेते, खत्म हो जाएगा sir. 48 total unit of work हमने क्या कैसे किए sir? Total unit of work को 48 कैसे निकाले, देखो ध्यान लगाते हैं। एक चीज़ बताओ कि 48 कैसे निकालेंगे? 16 के साथ यहाँ पे 12 में 3 है, 16 में खाली 3 का घाटा है, बाकी सब 4 है, उसमें 13 घाटा उसी टाइप का है, तो इसीलिए 16 के साथ हमने 3 गुना कर लिए, 16 तीन 48 कर लिए। तो सर 16 दिन में ख़त्म करता है 48 यूनिट, एक दिन में करता है 3 यूनिट, 12 दिन में करता है 48 यूनिट, 12 दूना बारह चौके 48 यूनिट, सर 4 दिन में करता है 48 यूनिट, मतलब एक दिन में 12 यूनिट। अब बताओ सर एक चीज़, सी कितना यूनिट करता है? 4 3 7, 12 से 7 माइनस कर लो, कितना होता है सर? 5 यूनिट प्रतिदिन के हिसाब से। 48 यूनिट खत्म करेगा कितना हिसाब से? 5 9 45, तो nine raised to the three upon five days में खत्म कर लेगा। Option number 3 is the correct answer. पहला क्वेश्चन खत्म, कोई दिक्कत इसमें? आशा करता नहीं है। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ। देखो जिस तरीके से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, हम सारे चैप्टर्स करेंगे, लेकिन आपको जैसे एक भाई के आ, अभी बताए कि एस आई सी आई पहले कराना है, तो सी आई का पहले ले लेंगे, उसके बाद एस आई के पहले ले लेंगे, उसके बाद सी आई का ले लेंगे। अगर आपको भी कोई चैप्टर इसके बाद पहले चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, उस चैप्टर को हम लोग पहले कवर करेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कोई भी चैप्टर इतना भी कोरिलेट नहीं है कि ये चैप्टर नहीं करवाएंगे तो ये नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा सी आई और एस आई का एस आई पहले करवा देंगे, simple interest वाला एकदम फंडा से। अगर क्वेश्चंस 30-40 के आसपास हुआ previous year का सी आई एस आई, तो हम लोग एक साथ कर लेंगे, उसमें इंस्टॉलमेंट वाले भी क्वेश्चन कर लेंगे सी I S I का, जो कि हमेशा पूछा जाता है। अभी इंस्टॉलमेंट वाला क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। एसएससी वाले जो जो दे रहे हो इंस्टॉलमेंट वाला क्वेश्चन पढ़ के जाओ, इंस्टॉलमेंट वाला क्वेश्चन इस साल आपके लिए आने वाला है, क्योंकि लास्ट की तरफ इंस्टॉलमेंट ही बचा रहता है क्वेश्चन में।
A alone can do a piece of work in छः दिन में, बी करता है आठ दिन में। A and B undertook to do it rupees three two double zero with the help of C, they completed the work in three days, how much is it to paid C. देखो ध्यान लगाते हैं, एफिशिएंसी के हिसाब से पैसा मिलता है। तो ए कितना दिन में करता है, छः दिन में, बी कितना दिन में करता है, आठ दिन में, और सी कितना दिन में करता है सर, ए प्लस बी के साथ, ए प्लस बी के साथ सी करता है तीन दिन में। ठीक है, थोड़ा सा हिसाब लगाते हैं, इन तीनों को जोड़ते हैं, देखते हैं क्या होता है। अच्छा देखो सर एलसीएम कैसे ले लोगे सर, देखो तीन तो इसमें छः में है तो आठ में कितना है सर, आठ के साथ आठ तीन चौबीस ले लेते हैं, बस एलसीएम हो जाएगा सर चौबीस। ये एलसीएम थोड़ा सा जल्दी करना सीख लो एकदम। टोटल यूनिट ऑफ वर्क चौबीस यूनिट सर, छः दिन में करता है चौबीस यूनिट, एक दिन में करता है चार यूनिट। बाकी देखते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा मल्टी कलर पेन ले लेते हैं। आठ दिन में करता है चौबीस यूनिट सर, एक दिन में करता है तीन यूनिट, तीन दिन में करता है चौबीस यूनिट, एक दिन में करता है आठ यूनिट। बताओ सर सी कितना दिन में करता है सर, सी करता है कितना यूनिट करता है सर, ये करता है चार तीन सात माइनस एक आठ, तो मतलब कितना होता है सर, आठ माइनस सात करेंगे तो एक यूनिट करता है सी। बताओ गुरुजी एक चीज़, क्या गुरुजी बताए कि टोटल इनमें पैसा कितना में बांटेंगे सर, एफिशिएंसी हिसाब से, तो four is to three is to one में बांटेंगे। तो सर चार चार आठ रेशियो बराबर सर कितना दिया हुआ है सर, आठ यूनिट के वैल्यू बराबर बत्तीस सौ दिया हुआ है सर, आठ चौके बत्तीस, तो चार सौ रुपये करके प्रति यूनिट के हिसाब से बांटेंगे, प्रति यूनिट के हिसाब से बांटेंगे। तो how much is to paid for C, तो सी के लिए एक यूनिट तो चार सौ रुपया। ठीक है, option number two is the correct answer. हम लोग थोड़ा थोड़ा करके आगे चलते ही तो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन मिलेगा, तो उसको सॉल्व करने में मज़ा आ जाएगा। ठीक है, देखो सर छः मेन एंड एट बॉयज़ दिया हुआ है। अच्छा नहीं दिख रहा था हिंदी वाले। अच्छा दिल्ली रेलवे GROUP-D 2014 का क्वेश्चन है। जो जो दिल्ली वाले हैं जो जरा कमेंट करके बताइएगा कि आपने GROUP-D वाला ये क्वेश्चन देखा था पहले। इससे क्या होता है, अगर आपको लग रहा है कि क्वेश्चन में आपको कोई सुधार चाहिए या फिर कोई तरीके में कोई आपको मज़ा नहीं आ रहा कौन सा वाला क्वेश्चन, तो टाइम स्टैम्प दो, और किस क्वेश्चन को आपको नहीं पता था इस तरीके से किया जाता है तो टाइम स्टैम्प दो, उसमें कमेंट करो। कमेंट जितना करोगे तो क्या हो जाएगा, ये इसका जो क्लासेस होता है वो सभी स्टूडेंट तक पहुंचता है। क्या होता है, यूट्यूब का एक एल्गोरिदम होता है। हालांकि आपको पता है हर, हर एक टीचर एक ही चीज़ बोलता रहता है कि कुछ भी हो जाए या तो लाइक करो या पसंद नहीं आ रहा तो डिसलाइक कर दो, लेकिन कुछ किया करो लाइक या फिर डिसलाइक। अगर पसंद नहीं आ रहा तो क्यों नहीं आ रहा उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो उसका सुधार कर लेंगे हम लोग। ठीक है, अभी के लिए इतना ही समझो कि छः men eight boys and eight boys do piece of work in ten days while twenty six men and forty eight boys can do the same work in two days. The time taken by fifteen men and twenty boys. इसका फंडा क्या होता है, अगर हम लोग मैन का एफिशिएंसी एम पकड़ा है, बॉय का एफिशिएंसी बी पकड़े, तो छः मेन प्लस एट बॉयज़ कितना दिन में करता है, दस दिन में करता है, बराबर छब्बीस मेन प्लस फोर्टी एट बॉयज़ कितना दिन में करता है सर, फोर्टी एट बॉयज़ कितना दिन में करता है, दो दिन में करता है। खत्म सर, दो पाँच दस काट दिए, तो इधर छः पाँच तीस मेन प्लस आठ पाँच चालीस में बॉय, ठीक है, तो बराबर कितना होता है सर, छब्बीस प्लस फोर्टी एट, छब्बीस men plus forty eight boys, ठीक है, तो यहाँ से हिसाब लगाओ, चार मेन बराबर कितना होता है sir? एट बॉयज़, तो एक बॉय और यहाँ पे मेन होगा, तो एक मेन बराबर कितना आता है sir? टू बॉयज़ हो जाता है। बस यहीं तक, हाँ sir यहीं तक। अब बताओ एक चीज़, the time taken by fifteen men and twenty boys, तो पंद्रह मेन बराबर कितना हो जाएगा sir? टू बॉय कर लेता है, सबको बॉय में कन्वर्ट कर लेता है, ये वाला पहले इक्वेशन को बॉय कन्वर्ट करता है, तो छः दूना बारह बॉय और आठ बॉय मतलब बीस बॉय, तो बीस बॉय गुना दस दिन ये होता है बॉय डे, और यहाँ पे कितना आया पंद्रह मेन बराबर तीस, तीस बॉय, तो तीस बॉय इंटू बीस प्लस बीस बॉय मतलब पचास बॉय। कितना दिन में करेगा sir? काटते तो बॉय कट गया, सॉरी पाँच से पाँच चौके बीस, तो चार दिन में काम खत्म हो जाएगा। Option number one is the correct answer. ठीक है, हम लोग थोड़ा सा एडवांस के तरफ चल रहे हैं अभी, क्योंकि 2018 का क्वेश्चन जब आ जाएगा तब मज़ा आ जाएगा। क्यों मज़ा आ जाएगा कह रहे हूँ, क्योंकि उसमें सही में क्वेश्चंस अच्छा था। ठीक है, तो देख लेंगे 2018 का भी सारे क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे। आठ आदमी और बारह बच्चे किसी काम को नौ दिन में पूरा कर सकते हैं, एंड दिया हुआ है। ठीक है, ये ध्यान लगना, ये इंग्लिश टर्म में थोड़ा सा कर लेना तो आसानी हो जाएगा। Eight men and twelve children can do a piece of work in nine days. A child takes double the time to do the work than the man. In how many days boys days twelve men can complete the work. देखो sir एक चीज़ दिया हुआ है, eight men plus twelve children बराबर कितना इंटू नाइन डेज, ये मेन डे होता है। ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है मेन के एफिशिएंसी बराबर ट्वाइस टाइम्स ऑफ चिल्ड्रन का एफिशिएंसी। तो sir इसको मेन में करता है sir, दो चिल्ड्रन के जगह पे एक मेन बिठाता है, मतलब छः चिल्ड्रन के जगह पे छः बैठेगा, छः मेन, तो आठ चौके चौदह मेन गुना नौ, ये हो जाता है मेन डेज। यहाँ पे कितना मेन लेके आ रहे हो sir? बारह मेन लेके आए तो कितना दिन लगेगा? डी दिन लगेगा sir. तीन चौके बारह काट दिए और तीन चौके बारह, तीन तिया नौ हो गया, तो चार से दो दूना चार, दो सात चौदह, सात तीन इक्कीस बटा दो दिन में ख़त्म होगा, तो बराबर sir दस दूना बीस, तो ten raised to one point two days में ख़त्म हो जाएगा। समझे कि ना समझे? हाँ sir समझ गए। तो बताओ एक चीज़, इस टाइप का जो क्वेश्चन है इसमें कोई आपको दोहराया हो रहा है? नहीं sir. जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहे तो उसको थोड़ा सा समझदारी से काम लो। ये RSC Patna group D 2014 वाले क्वेश्चन में से एक था। अब देखो sir Jabalpur क्वेश्चन आ गया, जबलपुर वाला क्वेश्चन 2014 का question, 18 boys complete a piece of work in 24 days, in how many days 27 boys complete the same piece of work. तो 18 बॉय 24 दिन में करता है, बराबर एक बॉय कितना दिन में करेगा? अठारह इंटू चौबीस दिन में, अपॉन सत्ताईस बॉय कितना दिन में करेगा? नौ तीन सत्ताईस, नौ दूना अठारह, तीन आठ चौबीस, तो आठ दूना सोलह दिन में काम खत्म हो जाएगा। तो option number four is the correct answer. ठीक है, हिंदी क्वेश्चन भी दिख रहा है, आशा करते हैं आपको। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Eight women can complete a piece of work in fifteen घंटा, पंद्रह घंटे में एट वुमेन कोई काम कर लेता है, तो एट वुमेन करता है पंद्रह घंटे में। In how many hours will twelve women can complete the same piece of work. तो अठारह, आठ गुना पंद्रह बटा बारह, तो चार तीन, चार दूना आठ, चार तीन बारह, तीन से तीन पाँच पंद्रह, दस दिन में काम खत्म हो जाएगा। ये भी कोई क्वेश्चन था? नहीं sir, ये क्वेश्चन भी नहीं था, लेकिन हम लोग समझते हैं ये क्यों होता है फॉर्मूला में।
देखो आठ वेमेन करता है पंद्रह घंटे में, तो सर एक वेमेन करेगा कितना घंटे में, ज़्यादा लगेगा ना, हाँ सर पंद्रह गुना आठ घंटा, तो सर बारह वेमेन करेगा कितना घंटे में, अपन बारह, इसीलिए ये कैलकुलेशन होता है। जिसको पहली बार आप जो क्लास देख रहे हो, हम playlist दे देंगे राइट हैंड साइड पे एकदम लास्ट में एंड स्क्रीन पे, तो आप देख लेना, ये time and work का previous year का क्वेश्चन है, ठीक है। थोड़ा सा हिसाब लगा के प्रैक्टिस कर लिया करो। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये जबलपुर GROUP-D 2014 का क्वेश्चन है, देख लो, देख के एक बार हिसाब लगाओ क्या सीखते हो। A and B together can do a work in 12 days, बारह दिन में काम खत्म करता है। बी और सी, ए प्लस बी कितना दिन में, बारह दिन में। बी और सी कितना दिन में, सर बी प्लस सी करता है पंद्रह दिन में। If A's efficiency is twice that of C then the days required for B alone to finish the work. ध्यान लगाओ बारह और पंद्रह का साठ ले लेता है, हाँ सर बारह दिन में काम खत्म करता है, साठ यूनिट एक दिन में करेगा सर, बारह से बारह पाँच साठ यूनिट, पंद्रह दिन में करता है साठ यूनिट, मतलब एक दिन में काम खत्म करेगा पंद्रह चौके साठ यूनिट, ठीक है। अब बताओ क्या दिया हुआ है सर, ए और बी, ए और सी का माइनस, इन दोनों का अगर माइनस करेंगे तो ए माइनस सी का एफिशिएंसी मिल जाएगा सर, पाँच माइनस चार बराबर वन, अच्छा ठीक है। A's efficiency is twice that of C, मतलब सर ए का अगर टू एक्स एफिशिएंसी है, सी का एक्स होना अनिवार्य है, तो सर एक्स का वैल्यू बराबर वन मिल गया, तो सर दोनों का एफिशिएंसी कितना होता है सर, एक का टू एक का वन, ठीक है, मिल गया, हाँ सर मिल गया। तो बी का एफिशिएंसी क्या हो जाएगा सर, यहाँ से हटाए थे तो तीन मिल जाता है सर, बी का एफिशिएंसी मिल गया तीन, तो तीन एफिशिएंसी है, मतलब कितना देर में काम खत्म करेगा सर, साठ unit of work, total unit of work साठ मिला था, तीन यूनिट काम करता है एक दिन में, तो साठ यूनिट काम करेगा कितना दिन में सर, तीन दूना साठ, तो बीस दिन में खत्म हो जाएगा। Option number one is the correct answer, ठीक है, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, थोड़ा सा तोड़ फोड़ करके हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है, थोड़ा सा तोड़ फोड़ करके आगे चलो। देखो सर ये क्वेश्चंस जो दिया हुआ है, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है, क्वेश्चंस नहीं, ये जो क्वेश्चन है, A and B can do a piece of work in छः एंड बारह दिन में respectively, both they will do the work in how many days. Sir हमने आपको सिखाया था कि X into Y upon X plus Y होता है, ठीक है, बारह चौके अठारह, तो छः तीन अठारह, तीन चौके बारह, तो दोनों ने मिलकर चार दिन में काम खत्म कर लेगा। ये कहाँ से आता है, ये formula X into Y upon X plus Y. देखो सर ए अगर एक्स दिन में करता है तो बी वाई दिन में करता है, पकड़ लिया sir, total unit of work X Y, LCM हुआ ना, total unit of work X Y unit. X दिन में करता है एक्स वाई यूनिट, मेरे लैंग्वेज को समझो और जाके समझना, एक्स दिन में करता है एक्स वाई यूनिट, एक दिन में करता है वाई यूनिट, वाई दिन में करता है एक्स वाई यूनिट, एक दिन में करता है एक्स यूनिट, तो दोनों ने मिलकर एक दिन में कितना करेगा sir, X plus Y unit. X plus Y unit करता है एक दिन में, तो एक्स वाई यूनिट करेगा कितना दिन में sir, X Y, sorry X Y होगा, X Y upon X plus Y दिन में, हाँ सर, तो क्या हो जाएगा X Y upon X plus Y, खत्म कहानी। बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है, तो खत्म हो गया। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
अब ten man working six hours a day can complete a work in eighteen days. In how many days must fifteen men work to complete the work in twelve days? अच्छा सर एक ही काम है, हाँ सर, तो टेन मेन सिक्स घंटा काम करता है, अठारह दिन का ये मेन डेज का काम M one D one T one equals to fifteen men बारह दिन का काम कर रहा है, कितना sir M one D one T one upon M M two D two T two equals to, तो सर यहाँ से काटते तो सर पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूना दस, तो तीन दूना छः कट गया सर, बारह से कितना होता है सर छः दूना बारह, छः तीन अठारह, तो दो दो कट गया, तो तीन दूना छः, टी टू बराबर छः घंटा। खत्म कहानी। Option number one is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत आशा करते नहीं है। If six person working eight hours a day earn rupees eighty four hundred per week, then nine person working six hours a day will earn कितना करेगा सर? आठ जने छः घंटे के काम करता है सर, कितना पैसा मिलता है sir? Eighty four hundred upon eight four double zero equals to कितना दिन में? सात दिन में। वही तो वीक का निकालने के लिए बोलेगा। हाँ सर, नौ परसेंट छः घंटा काम करेगा, कितना मिलेगा सर? मनी टू, तो सर एम टू कितना हो जाएगा? छः छः कट गया, तो सर आठ से काटेंगे तो आठ एकम आठ, आठ पाँच चालीस, तो डेढ़ सौ, डेढ़ सौ इंटू नौ कितना होता है सर? पंद्रह से डेढ़ सौ के दस गुना कितना होता है सर? डेढ़ सौ, पंद्रह सौ माइनस माइनस डेढ़ सौ कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ माइनस डेढ़ सौ मतलब sir one three five zero, M two बराबर तेरह सौ पचास मिल जाएगा। कितना पैसा मिलता है सर? तेरह सौ पचास मिलेगा। हमने सही किए नहीं सर, नौ पाँच पैंतालीस का रेफर चार, नौ एकम नौ, नौ चार तेरह, हाँ सर तेरह सौ पचास तो ठीक ही है, सही नहीं हुआ। आठ एकम आठ जीरो, अच्छा वन जीरो फाइव जीरो होगा, sorry sir sorry sir sorry sir, one zero five zero हो रहा है, तो इसको गुना करेंगे तो नौ से कितना होता है सर? जीरो, नौ पाँच पैंतालीस का पाँच कैरी फॉरवर्ड चार, नौ एकम नौ, nine four five zero is the correct answer, option number three. ठीक है, थोड़ा सा ध्यान लगाने ना, गुना पे हमने जीरो को हटा दिया था पूरा, एकदम मन से आपने कर लिया, जैसे मिनिस्टर साहब के मन की बात होता है वैसे ही मेरा मन का क्वेश्चन हो गया। ठीक है, जो कोई रिलेवेंस नहीं होता है। देखो P and Q can do a piece of work in twenty days and twelve days respectively. P started work alone after four days, Q joined them till the completion of the work. How long did the work last? देखो पी कितना दिन में करता है? बीस दिन में करता है। क्यू कितना दिन में करता है सर? बारह दिन में करता है। दोनों का एलसीएम ले लेता है सर, ये कितना होता है सर? चार तीन बारह, चार पाँच बीस, अच्छा सर साठ ले लेता है सर, खत्म कहानी। टोटल यूनिट ऑफ वर्क साठ यूनिट ले लिया। बीस दिन में करता है साठ यूनिट, एक दिन में करेगा तीन यूनिट, बारह दिन में करता है साठ यूनिट, एक दिन में करेगा पाँच यूनिट। बताओ क्या बताए सर? पी कितना दिन काम किया अकेला? चार दिन, तो चार दिन में कितना यूनिट काम कर लिया? चार दिन बारह, तो बारह को हटाते तो बारह चौके कितना होता है सर? अड़तालीस यूनिट बचा हुआ है लेफ्ट। तो दोनों ने मिलकर कितना यूनिट काम करता है सर? आठ यूनिट प्रतिदिन के हिसाब से अड़तालीस यूनिट करेगा सर कितना दिन में? सर आठ चौके अड़तालीस दिन में, छः दिन में काम खत्म हो जाएगा। How long did the work last? Sir यहाँ पे चार दिन का था और यहाँ पे छः दिन का, दस दिन का काम टोटल चलेगा। Option number one is the correct answer. यहाँ पे देखो छः दिन भी दिया हुआ रहेगा, लेकिन आपको मार्क कितने में करना है सर? दस दिन में करना है। क्यों? क्योंकि पहला वाला दिन भी लेना है।
देखो बारह men can do a work piece of work in twenty four days. अगर बारह मैन चौबीस दिन में कोई काम खत्म करता है तो how many days we needed to complete the work in eight men do this work. तो सर बारह गुना चौबीस बटा आठ, तो आठ तीन चौबीस, बारह तिया छत्तीस दिन में काम खत्म होगा। Option number two is the correct answer. ठीक है, ये किस फार्मूला से कर रहे हो sir? M one D one equals to M two D two, इस फार्मूला से अप्लाई कर रहे हैं। देखो आपका कोई भी डाउट रहता है एग्जाम में, कोई भी क्वेश्चन में, तो exam portal S S C mathon at the rate of Gmail dot com पर भेज देना। लिखना थोड़ा सा पेचीदा बनता है इसीलिए दिखाई दे रहा है, नीचे चल रहा है, ठीक है, तो देख के भेज देना। अब देखो गुरुजी यहाँ पे क्या दिया हुआ है सर, एम एक कार्य को चार घंटे में करता है, एन और पी एक साथ तीन घंटे में करता है, ठीक है, तो एम और पी, एम और पी दो घंटे में। देखो ध्यान लगाओ सर, एम कितना घंटे में, चार घंटे में, एम प्लस पी कितना घंटे में, तीन घंटे में, sir M plus and N, N अच्छा पहले एन और पी ये रहेगा, एम और पी नहीं, ये एन और पी रहेगा, ठीक है, ये एन और पी रहेगा, ठीक है। एन और पी कितना घंटे में, तीन घंटे में सर, एम और पी कितना घंटे में सर, ये दो घंटे में करता है। How long N alone to do the work, तो बहुत ही बढ़िया है, ये थोड़ा सा जोड़ लेता है तो चार तीन बारह कर लेता है। हाँ sir, total unit of work बारह यूनिट। तो एम चार घंटे चार यूनिट करता है कितना दिन में, चार घंटे में, सॉरी चार दिन में करता है, चार घंटे में करता है कोई वर्क, तो सर एक घंटे में कितना यूनिट करेगा, तीन यूनिट करेगा। सर वही एन और पी एक घंटे में कितना यूनिट करता है सर, तीन चौके बारह, चार यूनिट। वही पी और एम एक साथ एक घंटे में कितना करता है, छः यूनिट। देखो सर पी का निकालना है, how long will N alone, अच्छा ठीक है यहाँ पे पी निकाल लेते हैं, तो पी कितना यूनिट करता है सर, छः माइनस तीन। सर पी कितना यूनिट करता है सर, छः माइनस तीन बराबर कितना यूनिट सर, छः माइनस तीन बराबर तीन यूनिट करता है। अगर पी तीन यूनिट करता है तो एन एक दिन एक घंटे में कितना यूनिट करेगा सर, चार माइनस तीन बराबर एक यूनिट। कैसे आया, यहाँ से एम को हटाए तो कितना आता है, तीन आता है, और यहाँ से पी को हटा दिए, पी जैसे ही तीन यूनिट मिल गया तो पी को हटा दिए, यहाँ से कितना आता है सर, एक यूनिट। एक यूनिट प्रतिदिन के हिसाब से, प्रति घंटे के हिसाब से बारह यूनिट खत्म होगा कितना दिन में सर, बारह घंटे में काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये ईस्टर्न रेलवे 2014 का क्वेश्चन है, ध्यान लगा के करना, बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन था, ठीक है। सात मेन कंप्लीट, फिर से ईस्टर्न रेलवे 2014 का क्वेश्चन है, जैसे ही ये खत्म हो जाएगा इसके बाद 18 वाला आ जाएगा या फिर 16 वाला भी आएगा, उसके बाद 18 आएगा, ठीक है। 16 एनटीपीसी वाला क्वेश्चन अगर आता है तो ठीक है, नहीं तो 18 वाला डायरेक्ट आ जाएगा। Seven men can complete a piece of work in twelve days, how many additional men will be required to complete the double work in eight days. अब देखो sir M one D one upon W one, तो सात गुना अठारह बारह गुना सात गुना बारह गुना upon one equals to number of men पता नहीं इतना कितना दिन में, आठ दिन में, अपॉन टू गुना वर्क, तो दो चौके आठ, चार तीन बारह, तो सात तीन इक्कीस जने लग रहा है, मेन बराबर इक्कीस जने लग रहा है, तो कितना एडिशनल मेन लगेगा, कितना एडिशनल मेन लगेगा, पहले सात जन तो सात दूना चौदह जन ऐड होगा। Option number three is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
देखो A B C together do a work in छः, बारह, आठ और बारह दिन में respectively. B and C together करता है sir together for two days, दो दिन के लिए काम किया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, दो दिन एक साथ काम किया। उसके बाद क्या हुआ, A take C's place, C के जगह पे ए आ गया। How long will it to take to finish the work. अच्छा ठीक है, बी हमेशा काम करता है, ठीक है ध्यान लगाओ, बी हमेशा काम करता है। तो sir A B C, A कितना दिन में करता है, छः दिन में करता है, बी कितना दिन में करता है, आठ दिन में करता है, सी कितना दिन में करता है, बारह दिन में। तो एलसीएम ले लो sir, total unit of work कितना हो जाएगा sir, total unit of work हमें चौबीस यूनिट मिल जाएगा सर। छः दिन में करता है चौबीस यूनिट, एक दिन में करता है चार यूनिट, आठ दिन में करता है चौबीस यूनिट, एक दिन में करता है तीन यूनिट, बारह दिन में करता है चौबीस यूनिट, एक दिन में करता है दो यूनिट। तो सर एक चीज़ बताओ, क्या कौन कौन काम किया सर, बी और सी ने एक साथ काम किया सर, तीन दो पाँच यूनिट प्रतिदिन के हिसाब से दो दिन में कितना काम करेगा, पाँच दूना दस, तो चौबीस में से दस हटा दोगे कितना बचा रहेगा, चौदह। अब सर अब कौन काम कर रहा है sir, A take C's place, मतलब ए और बी काम करेगा सर, चार तीन सात दिन में काम, सात यूनिट प्रतिदिन के हिसाब से काम करेगा। देखो चार और सात तीन सात यूनिट ना, गोला बना दिए ना, तो सात यूनिट करता है एक दिन में, चौदह यूनिट करेगा दो दिन में। टोटल काम कितना दिन चलेगा सर? सर यहाँ पे दिखा हुआ है क्या, how long will it take to finish the work. Sir कुछ नहीं, यहाँ पे सर दो दिन का काम किया, फिर दो दिन हो गया सर, बाकी बचा हुआ काम दो दिन में ख़त्म हो जाएगा। Option number one is the correct answer. ठीक है, कोई दिक्कत? आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है देखो यहाँ पे X can do five times faster than Y and so it takes fifty six days less than Y, find the time which X alone can complete the work. तो ए एक्स पाँच दिन लगाता है, फास्टर काम करता है, ठीक है। तो एक्स का अगर एक्स दिन लगता है तो वाई का कितना लगेगा सर, फाइव एक्स डे। इन दोनों का गैप कितना है, फोर एक्स, फोर एक्स दिन बराबर ये एक्स है, ये वाई का है, तो फोर एक्स बराबर कितना दिया है सर, छप्पन दिन, तो एक्स बराबर चार, चार एकम चार, चार चौके सोलह, चौदह दिन, चौदह हिसाब। तो X alone can complete the work कितना दिन में काम खत्म करेगा, एक्स कितना दिन में काम खत्म करता है, एक्स कैन do faster कितना, अच्छा five times faster than Y and so it takes fifty six days less than Y. अच्छा वाई से छप्पन दिन कम लगाता है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अच्छा ये डेटा थोड़ा सा गलत है, क्यों, क्योंकि गलत लग रहा है, देखो सर चौदह दिन आ रहा है, हमारे नहीं मिल रहा है। अगर ये तीन होता, ठीक है, तो सर एक्स बराबर कितना होता सर, चार नौ छत्तीस होता, तो सर नौ दिन में हो जाता, तब जाके ये आता है आंसर, ठीक है। ये थर्टी सिक्स होना चाहिए था, फिफ्टी सिक्स नहीं, गलत दिया हुआ है, सही कर लेना, ये फिफ्टी सिक्स नहीं होगा, थर्टी सिक्स। हिंदी वाले सुन रहे हो ना, थर्टी सिक्स हो जाएगा। ये टू थाउजेंड सिक्सटीन का क्वेश्चन है, देखो मैंने बोला था ना चौदह के बाद सिक्सटीन आ जाएगा, उसके बाद हम लोग एट्टीन वाला क्वेश्चन कर लेंगे। देखो यदि दो बटा तीन work has been completed in ten बटा three days, then how many days remaining the work completed. देखो दो बटा तीन काम खत्म होता है दस बटा तीन दिन में, सर एक बटा तीन बचा हुआ है, सर कितना दिन में खत्म होगा सर, दस बटा तीन इंटू दो दिन में, तो कितना हो जाता है सर, तीन नहीं कटेगा सर, दस बटा दो मतलब सर पाँच बटा, ये दो पाँच दस होता तो पाँच बटा तीन दिन में। हमने सही किए नहीं सर, थोड़ा सा समझो मेरी बात को।
यहाँ से कितना आ जाएगा सर, दो बटा तीन work has been completed sir, two upon three work. तो टोटल कार्य कितना था सर, टोटल कार्य था सर तीन कार्य था, ठीक है। ये थोड़ा सा हिसाब थोड़ा सा गलत है, इसमें थोड़ा सा मत फंसो। कितना, कितना कार्य में से तीन में से दो काम खत्म हुआ दस बटा तीन दिन में, तो सर एक काम खत्म होगा कितना दिन में सर, अपॉन टू हो जाएगा, ऊपर कितना हो जाएगा सर तीन हो जाएगा, फिर से तीन गुना करेंगे तो एक बटा तीन आ जाएगा। तो इसी कारण से हमने यहाँ पे सही किया, ठीक है, समझे? अगर ना समझे तो इसमें आंसर गलत है सर, आंसर गलत है, इसमें आंसर गलत है, ठीक है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। पाँच बटा तीन होना चाहिए था, टोटल काम पाँच दिन में होना चाहिए था, तब जाके आंसर मिल जाता। यहाँ पे देखो sir daily CBT 2016 का क्वेश्चन है। मार्क और माइक क्या करता है, together can build a wall five foot high wall in ten days. Mark alone can build the same wall in twelve days, in how many days will Mike alone do the same wall. देखो सर दस दिन में करता है, मतलब दोनों ने मिलकर एक दिन में करेगा एक बटा दस, दस यूनिट, और यहाँ पे मार्क कितना करता है सर एक दिन में, सर एक बटा बारह यूनिट, तो दोनों का एलसीएम ले लो सर, साठ कर लेते दस छः साठ माइनस बारह पाँच साठ, तो एक बटा साठ यूनिट करेगा कौन, माइक करेगा एक दिन में, माइक करेगा एक बटा साठ यूनिट, एम आई के ही होगा, एम आई सी के नहीं, एम आई के ही माइक करता है सर एक बटा साठ यूनिट एक दिन में, सर कितना हो जाएगा सर साठ दिन में काम खत्म करेगा Mike, option number B is the correct answer, ठीक है। ये daily R S C group D का क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है, आशा करते नहीं है। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है समझते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है एक चीज़ ही दिया हुआ है, कुछ नहीं ज़्यादा नहीं है। कमल क्या करता है सर चौबीस दिन में काम खत्म करता है, बस बढ़िया है, यहीं तक दिया हुआ है और कुछ नहीं है। और क्या दिया हुआ है सर, छः foot high wall twenty four days में, करण बिल्ड करता है सेम वॉल बाईस दिन में, in how many days will they together build the same wall. देखो एक चौबीस दिन में करता है, दूसरा बाईस दिन में करता है, तो टोटल कितना दिन में करेगा सर, चौबीस प्लस बाईस तो कितना होता है सर, चौबीस गुना बाईस अपॉन फोर्टी सिक्स, तो सर कितना होता है दो तेईस छियालीस होता है, दो बाईस, दो बारह चौबीस होता है, तो बारह दूना चौबीस और बारह दूना चौबीस तो टू सिक्सटी फोर अपॉन तेईस दिन में ख़त्म हो जाएगा, टू सिक्स फोर अपॉन तेईस दिन में, option number C is the correct answer. ये R S C group D Delhi C B T physically handicapped वाला क्वेश्चन था, क्वेश्चन हैंडीकैप्ड वाला नहीं था, उन लोगों के लिए जो क्वेश्चन एग्जाम होता है उसके लिए था, क्वेश्चन सही था, ठीक है। देखो कमल क्या करता है, छः फुट हाई वॉल सात घंटे में करता है, अभी क्या करता है सेम वॉल थर्टीन घंटे में करता है। They work together in what time will the same wall work. Sir देखो एक तीन तेरह घंटे में करता है, एक सात घंटे में करता है, तो तेरह इंटू सात बटा बीस, तो तेरह सात नाइन्टी वन बटा बीस, इतना घंटे में काम खत्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी देख लेना, ऐसा करके आंसर दिया हुआ रहता है, थोड़ा सा हैपाजर्टली दिया हुआ रहता है ताकि आपको दिक्कत आए, ठीक है। ये जो क्वेश्चन आएगा ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, बना लेना। ये RRC group D 2018 का क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है, आगे जाके आएगा और भी आएगा, ठीक है। तो ये बना लेना होमवर्क, कितना आता है आपका आंसर बताना जरूर।
ये आपके लिए होमवर्क है, ज़रूर करना भाई। आप जो कमेंट कर रहे हो वो आप कमेंट सेक्शन में आंसर को बताना, आप अगर सही आता है तो दिख, दिख जाएगा। अच्छा, time and Work का बाकी क्वेश्चन भी देख लेना, previous year RRC Group D का ये जो टाइमलाइन दिखा रहा है राइट साइड में आपको देखना है, तो इसको सॉल्व कर लेना। ओके sir, आज के लिए बस इतना ही रखता है। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.